वेलकम और वेलकम बैक टू मैं चैनल बीए समेस्टर टू पंजाबी लाच्मी दे विच पुटसिद निबंदा दा संग रहा है अपा स्टाट किता हुए जड़ा की नवतेज पार्ती दे दुवारा लिख्या गया है इस दे विच पा 13 नंबर चैप्टर आज कवर करांगे अफजल साहर ता पुटसिद निबंद संग रहा दे विच जड़ा नवतेज पार्ती ने राइटर ने इस दे नाली चैनल नूँ बत्तो अच शेर करो ताक कि कोई भी नीडी परसना उस तक वीडियो पहुंचती होए ते नाली मिन्नू भी मोटिवेशन मिले मैं जल्दी जल्दी तो अड़िली विडियोस लेके ओंदी रहा सो स्टार्ट करते हैं 13 नंबर चैप्टर अफजल साहर इस तो पहला 12 टॉपिक्स अपा गवर कर चुके हैं चेक आउट जरूर करें हो अफजल साहर निबंध नवतेज पार्ती दा लिखिया गया निबंध है इस निबंध दा जड़ा विशा है ओकी है पाकिस्तान तो आई जरी अफजल साहर घीक है उत्तो देर वाइटर ने पाकिस्तान दे ताब पाकिस्तान तो नदी भूग काई है अफजल साहर इपे बुखदा की नाम है प्रेम कहे ठीक है इज़े विशे इज़े रूप बोली समंदी परशंसा परेविचार प्रकट किते ने ठीक है इस जड़ाईने बंदय देविच अफजल साहर ने जड़ी पाकिस्तान देविच बुख लिखी सी था की उन्दा है के जड़े अपने पार् पाकिस्तान तो भी जड़ी बुख का इसी अफजल साहर दी प्रेम कहे ठीक है कवीता है देविच ता इज़ा विशावी की किस बारे हे पॉइम है इज़ा रूप किये इज़ी बोली के डिये ता बहुत प्रशंसा परे शब्दा ने ब्यान इस निवन्द विच किता गया एप उस तक लेंदी बोली दे विच है तो उनों बतल लेंदी बोली जड़ी है ओदर वाले पाकिस्तान वाले जड़े पंजाब है उत्थे बोली जान दी ठीक है ओदर ले एरिये दे विच ता लेंदी बोली विच हो है इस विच नफ्तेज पार्ती ने दोहे दे सुरूप पुस्तक जड़ी है इजा कवीता दे रूप दे विच्छ जड़ा है गाए ते दोहे दे स्रूप दे प्रती जड़े दोहेस दे विच्छ बुक चुजुँज किते दन्वतेज पार्ति ने उना दी प्रशंसा किती है कि राइटर जड़ा पॉइट है उसने किन्य वदिया त् चज़े थिए कवीतानो शड़ाया तले लेख चैनद है कि इसनों शरहाद पार तो आई अवजल साहर दी पुस्तक प्रेम कहें दी प्रापति होई ठीक है वी मेंनों ए मुझ प्रापत होई है एक अन्मोल पुस्तक आए इकनमोल खजानना है लेखा कोन जिह आयां कहना चों 5,67, जिकर करती थी, बंदे दे वजूद दा की मायने ने, की मे वजूद जिड़ा है, खेड़ ना खेड़ दे आ, बंदे दे वजूद दी खेड़ कोई नवी नी आ, बहुत ही पुराने समय तो चल दी आ रही है, पर दूर्शन दे करके, कि बंदें दे वजूद घड़ी खेड़ी की जिढूर रही है पापा की है करहें जिर्दी खेड़ी क्यों get की यह खेड़ी है अव्धाद रहे खेड़ी कुछ में बापके कीष से जनकर्च आए औहा चाहर अधोलिन यह ज्यो आधाए मैं डीपली नहीं जाना लेकिन डेड़ा है पर दूशन दे करके होड चीजां करके बंदेदा वजूद जेड़ा है उजी खेड संकट देविच पै गई है कभी बहुत कुछ अनकेहा चाड़ देंदा है वी बहुत प्रॉपर पूरिया चीजा नहीं कहन दा क्योंकि कवीता ज कि दोहा अर्थात कवीता जड़ी है पिंगल जा अरूज दी श्या नहीं एता हस्ती दे चलवलालनु इक लाया देविच बनन दी जोगत है ठीके कवीता की यह कि अगर पाशा ठीके तो नू सुने होना कि पहला पिंगल डिंगल डिंगल पाशा हुन दी सी तभ पिंगल जा फिर अरूजी शेय नहींगे एक वीता एता सिरफ हस्ती ठीक है जड़ी मनुखदी हस्ती है जिमें वोच अलवलाल करदा हैगा सिरफ एक लादे विच बनन दीक यूगत है ए मौत तो उल्ट है मौत ता वजूद दे कड़ानू खड़ादन दी है प्रंतु छांद जड़ा है बनके रख दे इस कविता विच दोहे दा जड़ा सुबा है सैश ते वाला है इस विच अंदर दा ठहराओ दस्या गया है इसे ठहराओनू शेक फ्रीज जी ने अतिहोर सादू संता ने संता सूफिया ने जड़ा है इस जिकर किता सिते उनना दा त्यान दोहें दे उत्ते ज जड़ा सिगा इस ठहराओ दे उत्ते जड़ा सिल ठीक्या हो ऐसी अफजल साहर ने इना सारे महापुर्शा दे चरना विच भी जड़े हैं ठीके होई ने क्योंकि वह बहुत मांदेव सी ये अफजल साहर संतानू महापुर्शानू ता उना दे ओ की करदा हैगा कि ओ दोहे लिखे ने उसी हस्ती दे विच नजीक होना चांदा है इना जड़े ने पीना फकीना दे सादू संताने आते अफजले वी कहनदा है कि वजूद दी खेड विच बंदे नूँ खेड दिया पाजड़ा पईया हुई है क्योंकि हर एक बंदा अपना वजूद दायाट काके र अफजल साहार ने अपने अंदास दे विच क्या है तुरों लिखाई जानिये वन सवनीकार जणा को माने खोपड़ी दिल थी बोले कार ठीक है सो एक दोहा हैगा जड़ा तुसी उत्ते वी लिख के आ सकते हो पेपर दे विच अफजल साहार ने व्यंग परेशबद भी वर अफजल साहर ने व्यंग यूज किता है अपनी इस राइटिंग दे विच था ओनानू जड़ी है बुले शादी बख्षीश वरतान मिली होया अफजल साहर कवीता ने ना तशिंगारंदी कोशिश कर देने ना ही नमा बनारंदी जो जिमें है जो ब्यान कर दे सेम टू सेम तो में ही ब्यान कर दन देने ता लेकर अनसार इस कवीता दी जड़ी बौली है कि सतुलुज पार दी बौली दे विच लिकी गई है आते पार्थ वाले पंजाब इच ए बौली जड़ी है विसररी है मतलब खतम हो रही है ठीक है अलोब हो रही है ता लेकर के वीगनदा कि उद्धर वी एद्धर वाले पंजाब दी बोली दी आही हालत होएगी जो उद्धर वाली जड़ी बोली है उस दी हालत एथे है ना ता एथे वाली बोली दी वी हालत ओथे उद्धर वाले पंजाब दी वीच एमेदी ही होएगी निसररी होएगी विसररी होएगी पर एक पाकिस्तानी कवी अफजल साहर दी पुस्तक प्रेम कहे लिए बौ मुले अते परशनशात्मक शबत दी वर्तो किती है अते पुस्तक नू जी आया या यनकी वेलकम किया है। पुस्तक नू जी आया कहना है परशनशात्मक शबत दी वर्तो किती है। इस बुक दे विच जड़ा है बौती पंजाबी कवीता जड़ी है लिखी गई है अते इस पार चड़दे दी कवीता ओह बोली नू पुल दी जा रही है। पार्त विच ए बोली जड़ी जड़ी इस बुक देखी गई है तो ए बोली जड़ी है यह पुल दी जा रही है। इस करके जड़ा है कुछ नमा सिखनों मिल दा है तो नमी कवीता विच अफजल द्वारा वरत्या खोपड़ी शबद चाहे शायद पालया वीना लब्बे उन्ज लेखक दस्दा है कि कुछ सम्मे तक उदर दी बोली दा भी एहो हाल हो जाना है। ता जड़ो लेखक जड़ो लोका मिचे शेयर अते बजार दा खलोगे। ता यह बहुत ही इंट्रस्टिंग जड़ी है कि अब निबंसीगा होप तो नों बसान दाया होएगा मिल दे नमे वीडियो देनालता अन्यमाद।